हेलो फ्रेंड्स आपका जानू टेलरिंग सेंटर में बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए छोटे बच्चे की लंगोटी लेकर आई हूँ जो मैं आपको आज सिखाऊंगी लंगोटी कैसे बनती है हमने नो इंच लंबा कपड़ा लिया है इसकी चोड़ाई डेड़ इंच की है इस तरीके के हमने दो पीस लिये है और ये भी हमने लिया है ये हमारा पाँच इंच का टुकड़ा है ये भी लिया है डेड़ इंच चोड़ा है इनको हम सब सिलेंगे एक एक करके अलग-अलग एक बार फोल्ड करूँगी फिर दूसरी बार फोल्ड करूँगी और उसके ऊपर रख दूँगी जैसे हम नाड़ा सिलते है उस तरीके से यह हमारी तीनों पट्टियां तयार हो गई है अब यह वाली हम ऐसे डबल फोल्ड करनी है मतलब इतनी चाहिए बाकी हम वेस्ट कपड़े को काट देंगे यह हमें एक लुप्टी चाहिए इतनी डेड़ इंच की डबल में डेड़ इंच चाहिए मतलब तीन इंच की है यह पट्टि उसके लिए हमें चोकोर कपड़ा चाहिए मेने 12 ऐसे लिए लंबाई 12 चोड़ाई लिए मतलब 12 इधर से 12 इधर से चारों तरप से 12-12 इंच के, का हमने एक चोकों टुकडा ले लिया है, ये कपडा सीधा है, इसको हम फोल्ट करेंगे तिर्षा समोसे कट के अनुसार, अभम, ये एक कोना है, समोसे की तरह फोल्ड गाईए, इसमें एक कोना है, इसमें एक पट्टी हम अंदर को डालेंगे और ये इसमें ऐसे रखते हुए और यहां से हम सिलाई लगाएंगे यहां पर हम पक्का कर लेंगे यहां पर हमने रोक दिये जो इसका नो कारा है वहां पर यह डबल फोल्ड करके इसके अंदर रखेंगे ऐसे यह देखी हमने अंदर रख दिया इसके ओपर दूसरा कपड़ा रख देंगे यह बीच में से हम दो इंच की जगे छोड़ देंगे यह दूसरी लुप पर अंदर डालेंगे हम फिर से इसकोने पर यह देखो हमने डाल दिया और यहां पर ऐसे पकड़ते हुए और पूरी सीधी सिलाई लगाएंगे यह देखिए हमारी सारी लुप अंदर को चली गई है तीनो अब यह जो हमने दो इंच का खुला चोड़ा है यहां से हम इस कपड़े को सीधा करेंगे इधर की लुपी पकड़ेंगे यह देखो आ गई इस तरीके से यह भी लुपी को हम खीचेंगे हमारा कपड़ा यहां से भी सीधा हो गया इस लुपी को भी खीचेंगे हमारे ये तीनों लुपियां देखो निकल के आ गई ये देखिए आप इस पे हम एक उपर से सिलाई लगा देंगे जिससे हमारे ये ओपन जो खुला हुआ है वो भी आपस में सिलाई लगाने पर दब जाएगा तो जो में दब ये देखो हम गुजगे हैं ये हमारी देखो कितनी अच्छी लंगोटी तियार हो गई अब ये ये लुपी हम इसमें चेद में डालेंगे ये इधर से बच्चे का एक पैर निकलेगा और इधर से दूसरा पैर और हम इसको ऐसे वीडियो पसे दाए तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें अभी के लिए पार्टन की खुब सारी लंगोटिया बना सकते हैं वो भी आसानी से